नमश्कार स्वागत है आपका डवाली केसरी में और मैं हूँ आपके साथ निशा खना लगातार चुनावी सवर आपको दिखा रहे हैं चुनावी कवरेस दिखा रहे हैं और चुनाव को लेकर अलग अलग जो चैरे हैं जो की परतियाशी के रूप में मेदार में नजर आ रहे हैं उनसे रूप रूप करवा रहे हैं उसे के तहट आज हम पहुंचे हैं वार्ड न जी सबसे पहले आपका स्वागत है मड़म पानी की समस्या जो भी समस्याएं हम सारी दूर करेंगे के इन और कितना एरिया इंक्लिईड है जैसे कि निरंकारी भवन की बैक साइड होगी, चुटाला रोड हो गया, कलोनी रोड हो गया, यह सारे रही है वाड के अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स है? वार्ड के अंदर जो भी है जैसे कि सी तुब्रेज की प्रॉब्लम् चल रही है हमारी गली में सफाई की प्रॉब्लम् जदा है लोगों को वो सारी कलियर करनी है अगर पात करूव बिजली की समस्या जदा तर रहती है बिजली की या फिर गंधे पानी की निकासी की तो क्या यह समस्य आपके वाइड में नहीं है? है, बार इन समस्याँ को आप किस नजर से देखते हैं और आप हला कि चुनाव भी लड़ रहे हैं जनता के बीच में जा रहे हैं जनता किस तरह की प्रोब्लम आपके सामने रख रही है? यही problems हैं बिजली की समस्या, पानी की समस्या, यह सारी problems ही आ रही हैं सबको और हमारा यही उदेश्या रहेगा कि यह सारी problems दूर करेंगे वाइड के अंदर जा रहे हैं, जनता की और से किस तरह करे इंस्पॉंस मिल रहा है आपको? बहुत अच्छा, बहुत बड़िया, सारे साथ कड़े हैं, किसी तरह की अभी तक तो कोई समस्या नहीं आई है, जी, तो जिस तरह की वाइड की बात करो, वाइड के अंदर मुख्या समस्या क्या आपके सामने आ रही है, सफाई की समस्या है, थोड़ी, पानी की समस्या है, सी और तमाम समस्या हैं जो वार्ड में देखने को मिलते हैं क्या आपके वार्ड में पूरा पार्षद ने पूरा विकास करवा रखा था अभी तो जानौरों की समस्या हैं अवारा बश्यों की समस्या है तो देखिए वाड के अंदर नशे की समस्या भी देखने को मिलती है बिल्कुल सही है, है यह समस्या आप किस नजर से देखते हैं, चुनाव लड़ रहे हैं, चनोतियां आ रही हैं, पार्षद के रूप में लोग आपको चुनेंगे तो आप किस तरह उन शमस्याओं को दूर रखेंगे, हम बिल्कुल दूर करेंगे, हमारे यही तो मकस्तिद मैंजी है, चुनेजर से लूप म कावल करने हैं दिखिए यहां के जो विधायक है, कॉंग्रेस पार्टी से है, हलाकि आप भी कॉंग्रेस पार्टी से चुनाव लड़े हैं, क्या विधायक का यहां से होना, कॉंग्रेस पार्टी के वो हैं और आप भी कॉंग्रेस पार्टी से चुनाव लड़े हैं, क्या असर रहेगा आप के चुनापर बिल्कुल जी हमारे विधायक वमिश्या जी है वो हमारे कांगरेस के विधायक है तो वो हमारे साथ है तो हम तो बिल्कुल उनके साथ हमारे लेकि वायड के अंदर तमाम समस्या आपने बताई पार्षद के लिए उमीद हर कोई लेकर चलता है हर जीत इनसान की किस्मत है तो उसे पहले मैं आपसे ये जाना चाहूंगी कि कौन सी ऐसी बड़ी समस्या है जो कि अगर आप जीत हासिल करते तो सबसे पहले यहां की जनता को उससे मिज़ाज दिलाओगे सारी समस्यां से इज़ाज दे आएंगे हमारा तो यहीं मकसद है बड़ी समस्या अवारा पश्यों की होगी, सिफाई की होगी, बिजली की होगी लाइटिंग की प्रॉबलम होती है थोड़ी बहुत सारी दूर करें मैं लगातार आप जनता की बीच में जा रहे है अगर मैं बात करूँ पिछले पार्शद की तो पिछले पार्शद को लेकर जनता की और से किस तरह का रिस्पोंस मिल रहा है क्या उन्होंने काम करवाया या फिर उनको लेकर समस्याएं भी कुछ जनता रख रही होगी उसके बरे में क्या को हुआ जी बिल्कुल जो पूर पाश्या थे उनमें लोगों को काफी प्रॉबलम आई है जैसे कि लोगों को कोई प्रॉबलम थी लोगों को भार बार चक्कर लगाने पड़ते तो लेकर समस्याएं बताई वाइड के अंदर जना जा रहे हैं हलाकि बात करें पहली बार यहां से चुनाव लड़ रहे हैं काफी प्रॉबलम थी इनको आ रही है लेकिन इन्होंने बताए कि समस्याएं से हमारा मुकाबला है मैदान में अलगलग पारटी के कैंडिडेट है उनसे हमारा मुकाबला नहीं है मुकाबला तो सिरफ यहां का जो विकास है उसके साथ मुकाबला है अब यह तो आने वाला समय बताएगा कि मैदान के अंदर अलगलग पारटी के चेहरे तो है लेकिन कौन बनेगा यहां का पार्शड वार्ड नमबर बारा की जनता है जो कि किसको चुनती है यह तो समय बताएगा तो इसी तरह लगातर आपको चुनावी कवरेस दिखाते रहेंगे और हर एक वार्ड में जाकर जनता के मुद्धे तथा वार्ड के अंदर जो चहरे हैं मैदान में आये हुए हैं उनसे भी रूबरू करवाते रहेंगे तब तक इसी तरह आप देखते रहेंए डवाली केसरी और मुझे दीजी इजाज़त